बच्चों welcome back to my YouTube channel India Education pathshala में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, जैसे कि आप जानते हो, मैंने इसके पहले एक यूनिट, दो यूनिट, तीसरी यूनिट, तीनों यूनिट को अच्छे से समझाया हुआ है। आप मेरे पिछले वीडियो प्ले स्टोर में जाकर ज़रूर देखेंगे, है ना। और आज हम चौथी यूनिट पढ़ रहे हैं। बच्चों, कोई भी वीडियो को आप एक एक से दो बार ज़रूर वीडियो को देखेंगे, दो बार ज़रूर वीडियो देखेंगे, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। इसके बाद आपको क्या होगा, जैसे ही वीडियो पूरे कंप्लीट हो जाएंगे पाँच यूनिट तक, पाँच इकाई तक, तो आपको मैं क्या करूँगा कि आईएमपी क्वेश्चन, आईएमपी क्वेश्चन आपको मैं दूंगा। ये मेरी कोशिश रहेगी कि लगभग दिसंबर तक मैं आपको ये सारी चीज़ें दे सकूं, क्योंकि आपके फरवरी में एग्ज़ाम हो ही जाएंगे, है ना, और आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे, है ना, वीडियो। तो ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ते हैं आज इकाई चार, सोलेनेसी परिवार की फसलों में कटाई और फसल पश्चात प्रबंध, है ना। तो बच्चों, अभी तक हमने पढ़े थे सोलेनेसी परिवार की फसल कैसे लगाते हैं, भूमि की तैयारी कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ों का अध्ययन करते हैं। अब हमारे पास में क्या है, फसल रेडी हो चुकी है। तो रेडी हो गई है फसल, तो उसको क्या करना है, अपने को कटाई करना है उसकी फसल की, और उसके बाद कटाई के बाद फसल फसल को कैसे भंडारण करना है, हैं, कैसे भंडारण करना है, कैसे प्रबंध करना है, ये सारी चीज़ें, और काट कटाई करते समय क्या किन बातों का ध्यान देना है, ये सारी चीज़ें हम आज इस इकाई में समझेंगे। ठीक है, आगे हम देखते हैं बच्चों, सोलेनेसी परिवार की सब्जियां कोमल और जल्दी ख़राब होने वाली होती हैं। देखे होंगे आपने, जो अपने टमाटर होता है, हैं, टमाटर होता है, बैगन होता है, है ना, और क्या मिर्च होती हैं। तो ये क्या होती हैं बच्चों, जल्दी से ख़राब हो जाने वाली कोमल सब्जियां रहती हैं, तो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। ठीक है, तो यदि इन्हें ठीक से ना संभाला जाए तो वह अपना मूल्य जल्दी खो देती हैं, है ना। तो इनको क्या होता है बच्चों कि अच्छे से अगर नहीं संभालोगे तुम, अच्छे से सुरक्षित उसको नहीं तोड़ोगे, सुरक्षित इनको बाज़ार तक नहीं पहुंचाओगे, तो उसका क्या होगा, मूल्य क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, है ना, मूल्य कम हो जाएगा। खराब होने से बचाने के लिए और गुणवत्ता को बेहतर बना बनाए रखने के लिए फसल की कटाई से लेकर उपभोक्ता को पहुंचाने तक ज़रूरी है। ठीक है, तो क्या होता है कि भाई इसको सुरक्षित रखने की जो ज़रूरत होती है फसल को, वो खेत से लेकर के उपभोक्ता तक, उपभोक्ता यानी लेने वाले तक पहुंचाने तक आपको क्या करना है, सब्जी को सुरक्षित प्रबंध करके क्या करना है, बाज़ार तक पहुंचाना है, है ना। तो उसकी क्या है, उसका मूल्य अच्छा होगा और लाभ आप अच्छा कमा सकते हैं, है ना। बच्चों, सब्जियों की कटाई के बाद, सब्जियों की कटाई के बाद जीवन फसल की परिपक्वता, फसल की सही अवस्था और उपज की सावधानी पूर्वक रखरखाव पर निर्भर करता है, ठीक है। तो क्या है बच्चों की जब भी आप फसल को तोड़ रहे हो तो उनकी अवस्थाएं रहती हैं ना, किस अवस्था में, हरी अवस्था में तोड़ना है क्या उसको आधी कच्ची अवस्था में तोड़ना है, पकी अवस्था में तोड़ना है, ये सारी चीज़ों का आपको अनुभव रखना है, तभी आपको फसलों को तोड़ना है, ठीक है। और सावधानी पूर्वक तो ज़रूर आप सब्जियों को तोड़ेंगे। सब्जियों की अपरिपक्वता, अपरिपक्व या अधिक परिपक्व अवस्था में सब्जियों की कटाई से गुणवत्ता में गिरावट आती है। बहुत ज़्यादा परिपक्व पकी हुई सब्जी आप तोड़ोगे तो क्या होगा, आप ज़्यादा उसको दिनों तक नहीं रख सकते हो, है ना, जल्दी ख़राब होंगी, ठीक है। अनुचित चरणों में कटी हुई सब्जियों में आकर्षक आकार, रंग और स्वाद विकसित नहीं हो पाते हैं, है ना। तो आपको एक उचित तरीके से उसकी अवस्था देखना है कि किस अवस्था में फसल को काटना है ना, ये शायद। और जब आप समझते हो तो थोड़ा बुक को भी सामने रखें, जिसमें कि दोनों चीज़ों से देखोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए, है ना। इसलिए परिपक्वता सूचकांकों और अवलोकन किया जाना चाहिए और उचित विधि द्वारा क्या करना चाहिए, हमको कटाई करना चाहिए। तो यही था ये परिचय, एक प्रकार से आप समझ सकते हो किस टाइप से फसल को कटाई करना है, किस प्रकार से तोड़ना है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे सीखते हो। अब हम देखते हैं सत्र एक, बची हुई चीज़ आप थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना, है ना। सत्र एक में देखते हैं परिपक्वता परि प्रतिरूप एवं सोलेनेसी परिवार की फसलों की कटाई। सोलेनेसी परिवार की सब्जियों की परिपक्व अवस्था। भाई सोलेनेसी परिवार मिर्च, टमाटर, बैगन, आलू, ये फसलों को आप कटाई जब करोगे इनकी, तो कैसे आपको किन बातों का ध्यान रखना है, इसी पाठ में अपने को पूरा जानना है। परिपक्व पढ़ते हैं जरा इसको, ध्यान देना आप। परिपक्वता एक पौधे, फल या अन्य पौधे के भाग के जैविक विकास के अंतिम चरण की प्राप्ति है, जिसे उनकी उपज की परिपक्वता भी कहा जा सकता है। परिपक्वता अवस्था फसल से फसल तक भिन्न भिन्न होती हैं और जिस उद्देश्य के लिए उत्पादन की कटाई की जाती है, परिपक्वता का वह चरण जिस पर उत्पादन सबसे वांछनीय रूप से होता है और उपभोक्ताओं की वरीयता के लिए कटाई की जाती है, यह बागवानी परिपक्वता कहलाती है। बच्चों इसमें ये कह रहा है, अवस्था की बात कर रहे हैं यहाँ पे सोलेनेसी। तो क्या होता है, आप जब फसल को काटते हो, फसल को तोड़ते हो, तो आप किस उद्देश्य के लिए तोड़ रहे हो, ये मायने रखता है ना। अगर आपका उद्देश्य है कि हमें कम से कम पचास किलोमीटर दूर तक सब अपनी सब्जी को ले जाना है और बेचना है, तो उस उद्देश्य के लिए अगर तोड़ रहे हो सब्जी को तो आपको कच्ची अवस्था में तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। और यदि आप लोकल मार्केट में बेचना चाहते हो तो पकी अवस्था में तोड़ सकते हो सब्जियों को, है ना। तो आप एक अधिक पकी अवस्था, ये टमाटर में ज़्यादा आप याद रखना, अगर आप टमाटर तोड़ोगे तो कच्चा टमाटर तोड़ रहे हो तो आप थोड़े दूर भेजना है आपको, थोड़ा अदर कच्चा टाइप का तोड़ रहे हो तो आप दूर भेज सकते हो टमाटर को, और पकी अवस्था में तोड़ रहे हो आप लोकल मार्केट के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं ज़रा हम, तो ये अवस्था की बात हुई यहाँ पे, है ना। अधिकांश अधिकांश वनस्पति फसलों में बागवानी की परिपक्वता उपज की परिपक्वता से पहले होती है। बैगन और मिर्च की कटाई बागवानी परिपक्वता पर की जाती है जब फसल अपने लिए अपने विकास के चरण पर होती है। सोलेनेसी परिवार की फसल की सब्जियां गैर बैक्टीरिया वाले पौधों पर ही पकी होती हैं। ज़्यादातर मसालों में उपज की परिपक्वता पकने की परिपक्वता से अधिक होती है ना, और पकने के बाद उसका उत्पादन होता है। टमाटर, आलू और सूखी मिर्च की कटाई उपज की परिपक्वता अवस्था में। तो देखो एक अवस्था की बात यदि करते हैं तो देखो मिर्च में भी, मिर्च में जब आप मिर्च की, मिर्च को तोड़ते हो तो भाई हरी अवस्था में जब तोड़ रहे हो तो आप हरी मिर्च खाने के लिए तोड़ रहे हो, ठीक है। और यदि उसको पका करके एक रेड अवस्था जो रहती है उसकी पकी हुई अवस्था में जब तोड़ते हो तो उसको एक मिर्च पाउडर बनाने के उद्देश्य से हम तोड़ते हैं। तो ये अलग-अलग अवस्थाएं जो रहती हैं बच्चों, उसमें तोड़ते हैं हम, ठीक है। अब आगे देखते हैं स्वयं जीवन में श्वसन की भूमिका। सब्जियों को उनके श्वसन दर के आधार पर दो समूहों में वर्गीकृत किया गया है। याद रखना आप, जो सब्जियां होती हैं उनको श्वसन दर के आधार पर दो आ, क्या बोलते हैं अवस्थाओं में जानते हैं हम, एक क्लाइमेट्रिक और एक नॉन क्लाइमेट्रिक। यहाँ दिया होगा, अब देखो एक क्लाइमेट्रिक और एक नॉन क्लाइमेट्रिक। ये क्या है, श्वसन दर, सांस लेना मान के चलो आप, श्वसन दर के आधार पर कितने प्रकार में बांटा गया है। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि श्वसन दर के आधार पर सोलेनेसी परिवार की फसलों को कितने प्रकार में बांटा गया है या सब्जियों को कितने प्रकार में बांटा गया है। तो एक क्लाइमेट्रिक हो गया, एक नॉन क्लाइमेट्रिक। जरा समझे हम आगे क्या होता है भाई। जो क्लाइमेट्रिक होती है, क्या जो क्लाइमेट्रिक होती है, क्लाइमेट्रिक सब्जियों में पकना श्वसन में तेजी से वृद्धि जुड़ी होती है, ठीक है। क्या होता है, क्लाइमेट्रिक सब्जियां जो होती हैं वो तेज़ी से क्या हो जाती हैं, वृद्धि पक जाती हैं, ठीक है। और श्वसन में अचानक वृद्धि को क्लाइमेट्रिक वृद्धि कहा जाता है, ठीक है। और उसके बाद में पकने पर नॉन क्लाइमेट्रिक सब्जियों की तुलना में क्लाइमेट्रिक सब्जियां अधिक मात्रा में एथिलीन का उत्पादन करती हैं, ठीक है, एथिलीन का ज़्यादा उत्पादन करती हैं। और क्लाइमेट्रिक सब्जियों में पकने की प्रक्रिया चाहे वह पौधे से जुड़ी हो, कटाई के बाद भी जारी रह सकती है, ठीक है। और नॉन क्लाइमेट्रिक सब्जियों में क्या होता है बच्चों कि पौधों की, पौधों पर ही पकती हैं और उन्हें उपयुक्त परिपक्व अवस्था में काटा जाना चाहिए। टमाटर और खरबूज क्लाइमेट्रिक सब्जियां हैं, जबकि खीरा, बैगन, मिर्च, सीताफल आदि नॉन क्लाइमेट्रिक है, ठीक है। तो आपने देखे यहाँ पे कि क्लाइमेट्रिक क्या होता है, नॉन क्लाइमेट्रिक क्या होता है। क्लाइमेट्रिक क्या होता है कि ये बहुत जल्दी पक जाती हैं, पकने वाली आ, मतलब सब्जियाँ होती है। और नॉन क्लाइमेट्रिक क्या होती हैं, जो नहीं पकती हैं, है ना। तो ये नॉन क्लाइमेट्रिक होती हैं और क्लाइमेट्रिक देखे हो गए आपने। तो ये दो प्रकार से बच्चों श्वसन दर के आधार पर हमने पौधों को बांटा। किस किस आधार पर बांटा? दो, श्वसन दर के आधार पर दो प्रकार में, एक क्लाइमेट्रिक, दूसरा नॉन क्लाइमेट्रिक। देख पा रहे हो यहाँ पे क्लाइमेट्रिक, नॉन क्लाइमेट्रिक। बस इतनी सी चीज़ें याद रखना है आपको। क्लाइमेट्रिक में आपने सब्जियां जो है पकती हैं और नॉन क्लाइमेट्रिक में नहीं पकती, ऐसा याद रखना है आपको। और क्लाइमेट्रिक कौन कौन सी होती हैं, देखो क्लाइमेट्रिक में टमाटर और तरबूज खरबूज आ जाएगा, और नॉन क्लाइमेट्रिक में कौन सा आएगा, खीरा, बैगन, मिर्च, सीताफल, ये नॉन क्लाइमेट्रिक में आ जाएगा। ये दो चीज़ें आपने समझे यहाँ पे, है ना। अब आगे ज़रा देखते हैं परिपक्वता सूचकांक। परिपक्वता सूचकांक सब्जियों की परिपक्वता के चरण को ताज़ा खपत, भंडारण या विपणन के लिए दूर के लिए स्थानों के लिए काटा जाता है, ठीक है। सब्जियों में परिपक्वता के उपयुक्त चरण को मानकीकृत करना बहुत मुश्किल है। महत्वपूर्ण मापदंडों के साथ एक विशेष सब्जी के बढ़ने का अनुभव इष्टतम परिपक्वता को मापने के लिए सबसे उत्कृष्ट तरीका होगा, है ना। <clears throat> इसकी एक सारणी है परिपक्वता सूचकांक की, जरा देखें। दृश्य विधियाँ, कलर, रसायन विश्लेषण, भौतिक विधियाँ, गणना विधियाँ। दृश्य विधियाँ में कलर का ध्यान रखना है आपको, रसायन विश्लेषण, एसिडिटी, भौतिक विधियाँ, विशिष्ट गुरुत्व, गणना विधियाँ, बोने से लेकर कटाई तक के दिन, ये आपको याद रखना है ना। उसके बाद में परिपक्वता देखने के लिए इन बातों का आपको क्या ध्यान रखना है, कलर देखना है आपको। इसके बाद आकार, आकार देख करके, स्टार्च देख करके रसायन विश्लेषण अगर कर रहे हो आप तो ठीक है। और गणना करना है तो रोपाई से लेकर कटाई तक की दिन गिनना है आपको और परिपक्वता ज्ञात करना है, ठीक है। <clears throat> तो ये है आपका दृश्य, रसायन और भौतिक और गणना, इन विधियों से आप परिपक्वता सूचकांक आप निकाल सकते हैं। <clears throat> भाई परिपक्वता सूचकांक जो निकालते हैं उसके महत्व क्या क्या है जरा समझे।
संवेदी गुणवत्ता, स्वाद, रंग, सुगंध, बनावट और पोषण गुणवत्ता सुनिश्चित करना। एक पर्याप्त कटाई पश्चात सेल्फ जीवन सुनिश्चित करना। कटाई और पैकिंग के कार्यों के निर्धारण को सुगम बनाना। बाजार मूल्य सुनिश्चित करना। ये हैं भाई आपके परिपक्वता सूचकांक के महत्व। अब देखते हैं जरा सोलेनेसी परिवार की सब्जियों में परिपक्वता का निर्धारण। <clears throat> परिपक्वता का निर्धारण आप कैसे यहाँ पे करोगे, ये चीज़ें देख देख पा रहे हो आप यहाँ पे। देखकर तय करने की विधि। आप सबसे पहले यहाँ पे टमाटर को देखो। अगर आप टमाटर में इस अवस्था में आप टमाटर को तोड़ रहे हो, मतलब कि आपको एक बड़े क्षेत्र में, कोई दूसरे क्षेत्र में आपको क्या आ, लंबे क्षेत्र में, दूरी वाले क्षेत्र में आपको टमाटर को ले जाकर बेचना है, तो आप इस अवस्था में आप टमाटर को क्या कर सकते हो, तोड़ सकते हो। अगर आप उससे कम दूरी, मध्यम दूरी में ले जाना चाहते हैं तो आप इस अवस्था में टमाटर को ले जाएं। और यदि आपको लोकल मार्केट में बेचना है तो इस अवस्था में इसको टमाटर को तोड़ के बेच सकते हो, ठीक है। ये तो हुई बेचने वाली बात। और यदि आपको जैसे ऐसी चीज़ें हैं जिसमें पके टमाटर की आवश्यकता है तो आप पके टमाटर, पकी अवस्था में टमाटर को तोड़ कर के बेचोगे। और यदि कच्चा लग रहा है तो कच्ची अवस्था में बेचोगे, है ना। तो ये अवस्था तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस आधार पर आपको तोड़ना है। <clears throat> थोड़ा आगे देखते हैं, सॉरी। उपज का रंग, उपज का रंग परिपक्वता की प्रगति के साथ बदलता है। रंग एक महत्वपूर्ण सूचकांक है जो परिपक्वता के चरण को इंगित करता है। अधिकांश नरम सब्जियां हरे रंग की होती हैं जो परिपक्वता की उन्नति के साथ तेज होती जाती हैं। नरम फल चमकदार होते हैं। टमाटर और मिर्च को पौधों, पौधे पर पकने के बाद काटा जाता है ताकि उनमें लाल रंग का विकास हो। बहुत सारी सब्जियों को क्या करते हैं अपन, पौधों पर पकने के बाद तोड़ते हैं, है ना, क्योंकि लाल रंग का विकास हो। आकार, कुछ सब्जियां एक निश्चित आकार तक पहुंच जाती हैं, उन्हें फसल के इष्टतम समय के लिए सूचकांक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। रासायनिक विश्लेषण, अपन ने सारणी में पढ़े थे, जरा इसको समझे। रासायनिक विश्लेषण में क्या करते हैं हम, स्टार्च, उसके अंदर की सब्जियों के अंदर की चीज़ें जानते हैं भाई। स्टार्च, अम्लता और चीनी सामग्री को मापा जाता है। उसके अंदर जो टमा मान लो सब्जियां हैं, सब्जी के अंदर की चीज़ें हम जानते हैं, उसे बोलते हैं हम रासायनिक विश्लेषण करते हैं, ठीक है। स्टार्च कितना है, अम्लता कितनी है, चीनी कितनी है, ये सब नापते हैं। नमूनों में अधिक चीनी सामग्री परिपक्वता को इंगित करती है। परिपक्वता के साथ अम्लता कम हो जाती है। इस प्रकार कम एसिड सामग्री उपज की परिपक्वता को निर्देशित करती है। तो ये हुई भाई आपकी रासायनिक विश्लेषण की प्रक्रिया। अब हम देखते हैं भौतिक विधियाँ। दबाव परीक्षण का उपयोग। दबाव परीक्षण का उपयोग, इसका उपयोग किसी फल की कोमलता को मापने के लिए किया जाता है ना। और विशिष्ट गुरुत्व, जैसे जैसे एक फल परिपक्व होता है इसका विशिष्ट गुरुत्व बढ़ता है। जैसे जैसे फल परिपक्व होगा तो इसका विशिष्ट गुरुत्व बढ़ता है। कटाई के सही क्रम को निर्धारित करने के लिए विशिष्ट गुरुत्व का उपयोग शायद ही कभी किया जाता है। यह उपज के पानी में वजन को हवा में उसके वजन से विभाजित करके निकालता है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं हम संगणना विधि। संगणना विधि में क्या, फूल आने से लेकर कटाई तक की जब हम तोड़ते हैं तो संगणना विधि गणना कैसे करते हैं, फूल आने से लेकर कटाई तक के दिन गिन करके हम फसल को काटेंगे, रोपाई से कटाई तक के दिन गिनेंगे और फिर काटेंगे, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं सोलेनेसी परिवार की सब्जियां की कटाई। सबसे पहले हम पढ़ते हैं टमाटर। परिपक्वता अवस्था सूचकांक टमाटर में कटाई का चरण उस उद्देश्य पर निर्भर करता है जिसके लिए टमाटर का उपयोग किया जा रहा है। टमाटर की कटाई के लिए आमतौर पर चार प्रकार की परिपक्वता अवस्था पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, पहला हरी अवस्था, पूर्ण पकी अवस्था, गुलाबी अवस्था और टमाटर की परिपक्वता अवस्था। ये चार प्रकार से हम टमाटर को क्या करते हैं, तोड़ते हैं। और एक अवस्था होती है पकी अवस्था, ठीक है। एक मिनट, हाँ बच्चों, ये है हरी अवस्था, गुलाबी अवस्था और पूर्ण पकी अवस्था, ये हैं चार, ठीक है। ये चार अवस्थाएं हैं इसकी टमाटर की, है ना। तो हम हरी अवस्था में भी तोड़ते हैं, पूर्ण पकी अवस्था में, गुलाबी अवस्था में और पकी अवस्था में। इन अवस्था में हम टमाटर को क्या करते हैं, तोड़ते हैं, ठीक है। आगे पढ़ते हैं हम सबसे पहले हरे रंग की अवस्था। सबसे पहली जो अवस्था है हरे रंग की अवस्था, इसमें इस अवस्था में फल हरे रंग का होता है लेकिन पूरी तरह परिपक्व होता है और आमतौर पर इसे दूर के बाजारों में क्या करते हैं, इसको ले जाया जाता है। किसको, हरे रंग की अवस्था में जब हम तोड़ते हैं तो क्या करते हैं, दूर के बाजारों में हम टमाटर को ले जाते हैं। फिर उसके बाद में दूसरी अवस्था पढ़ते हैं हम, गुलाबी अवस्था। गुलाबी अवस्था में क्या, इस अवस्था में रंग गुलाबी या लाल हो जाता है, उन्हें स्थायी बाजार, स्थायी बाजार के लिए चुना जाता है, ठीक है। और उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट चीज़ देखते हैं, पका हुआ चरण। पके हुए चरण में अधिकांश फलों की तरह सतह लाल रंग की होती है और फल नरम नरम होता है।
नरम होने लगते हैं, है ना। उसके बाद में घ नंबर की बात करेंगे तो पूरी तरह से पका हुआ, पूरी तरह से पके हुए चरण टमाटर फल अधिकांश रंग के विकारों के करीब पहुंच गए और बनावट में नरम होते हैं। स्टार्च शर्करा में परिपक्व परिवर्तित हो जाता है। ये फल आमतौर पर कैनिंग और या प्रसंस्करण उद्देश्य के लिए हम क्या करते हैं, इनको तुरंत यूज़ के लिए तोड़ते हैं और पास के बाज़ारों के लिए हम तोड़ते हैं। ठीक है, जिस उद्देश्य से हमको टमाटर उपयोग में लाना है उस अवस्था में हम टमाटर को तोड़ सकते हैं। ये आपको हरे, गुलाबी और पका और पूरी तरह पका, ये अवस्थाएं चार दी हुई हैं। आपका उद्देश्य क्या है उस अनुसार इन चार अवस्था में आप क्या करोगे, टमाटर को तोड़ोगे। इसके बाद में देखते हैं टमाटर की रोपाई सामान्यतः हम 80 से 100 दिनों में की जाती है, याद रखना भाई। जबकि अनिश्चित खेती के बाद रोपाई 70 दिनों में की जाती है। फलों की कटाई सही अवस्था में की जानी चाहिए जो फलों के उपयोग के उद्देश्य पर निर्भर करती है। गहरा हरा रंग, जब गहरे हरे रंग के रंग को बदल दिया जाता है और फल पर एक लाल गुलाबी छटा दिखाई देता है। कटाई की अवस्था फलों की लंबी दूरी के बाजार में भेजे जाने के लिए करते हैं। अब आपको पता है हरा रंग का जो टमाटर है उसका उपयोग क्या करोगे आप, इसलिए करोगे जब तोड़ोगे जब आपको थोड़े दूर परिवहन में ले जाना है आपको, तो आप हरी अवस्था में गहरा हरा रंग है और आप तोड़ सकते हैं। अवरोध चरण सबसे अच्छी गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए फल जो टूटने की अवस्था में काटे जाते हैं। इस चरण में मंद गुलाबी रंग फल एक बटे चार भाग में देखा जाता है। ये फल शिप, शिपमेंट के दौरान कम खराब होते हैं और अक्सर कम परिपक्व टमाटर की तुलना में अधिक आर्थिक लाभ दे लेते हैं। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं टर्निंग स्टेज। टर्निंग स्टेज में क्या, गुलाबी चरण, लाल चरण। ठीक है, गुलाबी चरण फल के तीन बटे चारवें भाग पर गुलाबी रंग का अवलोकन, मतलब तीन बटे चारवें भाग में गुलाबी रंग होना चाहिए। लाल गुलाबी, इस स्तर में टमाटर के फल अभी भी दृढ़ हैं और लगभग पूरे फल गुलाबी रंग के बदल जाते हैं। ठीक है, तो ये गुलाबी रंग की बात कर लिए। और उसके बाद लाल पका, अब जो पका हुआ रहेगा टमाटर वो लाल दिखेगा। लाल पके हुए चरण में टमाटर के फल पूरी तरह से पक जाते हैं, तो वो अवस्था कौन सी होती है, लाल पका अवस्था बोलते हैं इसको। वो तुरंत में आपको तोड़ने के लिए और प्रसंस्करण के लिए क्या करते हैं, इनको यूज़ में लाते हैं और पास के बाज़ारों के लिए लाल टमाटर तोड़ लेते हैं। मिर्च और शिमला मिर्च की बात कर लेते हैं। मिर्च, मिर्च की कटाई या तो हरे फलों या लाल पके फलों के लिए की जाती है, ठीक है। अगर आपको हरी मिर्च सब्जियों में डालना है या खाना है तो आप हरी अवस्था में तोड़ लोगे, ठीक है। और यदि आपको पाउडर के लिए इस्तेमाल करना है तो उसको पका करके आप तोड़ोगे। 10 से 12 दिनों में के अंतराल में लगभग दो महीने तक जारी रहती है और हरी मिर्च के लिए पाँच से छः और लाल पके फलों के लिए तीन से चार पिकिंग मिलेगी। मिर्च के लाल पके फलों को बाज़ार या भंडारण के लिए भेजे जाते हैं, ठीक है। और तेज़ धूप में पाँच से सात दिनों के लिए सुखाया जाता है, फिर उसके बाद आप आ, मिर्च पाउडर बनाने के लिए यूज़ में लेते हो। तो ये भाई मिर्च और शिमला मिर्च को दो प्रकार से हम आ, उसको काट सकते हैं, तोड़ सकते हैं ना, ये इस टाइप से भंडारण कर सकते हैं। ये आप आपके ऊपर निर्भर करता है आप किस टाइप से यूज़ करना चाहते हैं मिर्च, शिमला मिर्च को, ठीक है। आगे आप पढ़ते हैं बैगन। बैगन के फलों की कटाई जब तब की जाती है जब उन, उन्होंने बाजार योग्य आकार, अच्छे रंग, अपरिपक्वता को विकसित किया हो। मतलब कि अगर बैगन आकार में अच्छा हो गया हो, ठीक है, और बाजार ले जाने योग्य आकार हो, अच्छा रंग हो गया हो, तब आप क्या करोगे, बैगन को यहाँ पे तोड़ोगे, ठीक है। तो बैगन तैयार होगा जब आप क्या करोगे, तोड़ करके आप ले जाओगे। आलू की बात कर रहे हैं, बड़े आकार के कंद यदि बन गए हैं, कटाई उपज पूर्ण परिपक्वता अवस्था में की जाती है। अगर कंद बड़े हो गए, एक पेड़ को आपको उखाड़ करके देखना है, देखना है कि कंद बड़े हो गए हैं आलू के, तो आप क्या करोगे बच्चों, इसको तोड़ लोगे। अब देखते हैं तालिका नंबर चार दशमलव एक सोलेनेसी परिवार की सब्जियों की परिपक्वता सूचकांक। टमाटर की बात कर लेंगे तो टमाटर परिपक्व हरा है तो तोड़ लो, गुलाबी, ठीक है, गुलाबी आपको किस उद्देश्य से टमाटर तोड़ना है, तो उद्देश्य आपका क्या है, कहाँ यूज़ करने वाले, उस हिसाब से इसकी अवस्था डिसाइड करना है और आपको क्या करना है, तोड़ना है और क्या-क्या करना है ये दिया हुआ है। इसके बाद में बात कर लेते हैं आलू की। आलू में आपको देखना है फसल गिरने लगी है, है ना, फसल गिरने लगी है और कंद का आकार बड़ा हो गया है, तो आप क्या करोगे, आलू की तोड़ाई, मतलब आलू उखाड़ करके रेडी हो गई आपकी फसल, समझ लो। फिर बैगन की बात करेंगे तो बैगन में आपको देखना है कि भाई चमत्कार, उसकी त्वचा चमकदार हो गई है कि नहीं, वांछनीय आकार अच्छा हो गया है कि नहीं, कोमल और नरम बीज हो और हो उसके, उस अवस्था में बैगन को तोड़ना है भैया आपको, ठीक है। उसके बाद में बात कर लेते हैं अपन मिर्च की। मिर्च में पूरी तरह से परिपक्व हरा, हरी, हरा रूप में भी आप तोड़ सकते हैं मिर्च को, और लाल रूप में, हरे से लाल में बदल जाने के बाद भी आप तोड़ते हो, तो आपका डिपेंड करता है यूज़ किस पर्पस से है, उस पर्पस से आप मिर्च को तोड़ेंगे, ठीक है। फिर शिमला मिर्च अच्छी तरीके से विकसित जो शिमला मिर्च उसको तोड़ेंगे, ठीक है।
ओके, दृढ़ हो, चमक, चमकदार और चमकीले रंग की हो, लाल, पीला, नारंगी, हरा जैसा भी रंग है उस हिसाब से ये सारी चीज़ देख के आपको क्या करना है, तोड़ना है, ठीक है। ओके, बात कर लेते हैं कटाई की। आर्थिक उद्देश्य के लिए पौधों या उसके भागों को निश्चित अवस्था में इकट्ठा कर, करना फसल कटाई कहलाता है। मतलब फसल जब पक के तैयार हो जाती है तब उसको काटना ही फसल की कटाई कहलाती है। उचित परिपक्वता अवस्था प्राप्त करने के बाद उपज को विपणन के लिए काटा जाता है। विपणन यानी बेचने के लिए काटा जाता है। इसमें परिपक्वता के सही चरण में पौधे से उपज को तोड़ना या अलग करना शामिल है। इसके लिए इसे उगाया जाता है। सब्जियां बहुत कोमल होती हैं, इसलिए यांत्रिक चोटों से बचे, ठीक है। और कटाई मतलब यांत्रिक चोटों से बचना मतलब यातायात में आप कहीं ले जा रहे हो तो उसको सुरक्षित ले जाएं, यही आपका कटाई कहलाता है भाई। कटाई को समझाने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, कटाई का प्रबंध। कटाई करते समय क्या प्रबंध रखना है भाई? कटाई करने का सही समय आपको डिसाइड करना है, उस समय पे आपको क्या करना है, आ, कटाई करना है। कम तापमान के रूप में दिन के ठंडे घंटों के दौरान आपको क्या करना है, जैविक गतिविधि कम हो उस समय करना है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, इनका आपको पढ़ना, इनको आप पढ़ लेना, ठीक है। इसको मैं पढ़ के नहीं बताऊंगा, ये बहुत सरल चीज़ है, ठीक है। कटाई की व्यवस्था, ठीक है, इसमें देखो पहला पॉइंट क्या लिखा है, फसल की सही अवस्था, ठीक है, की पहचान करने के लिए खेत का निरीक्षण करें, ठीक है। निरीक्षण करोगे तब तो पता चलेगा। कटाई को सुविधाजनक बनाने और उत्पादन के लिए नुकसान से बचने के लिए यदि कोई हो तो क्षेत्र के अवरोधों को हटा दें, ठीक है। ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कटाई करते समय। कटाई करने की विधियाँ देख रहे हो आप, कटाई करने की विधियाँ, मैनुअल कटाई यानी मैनुअल हार्वेस्टिंग। मैनुअल हार्वेस्टिंग सबसे पहले समझते हैं। मैनुअल हार्वेस्टिंग क्या होती है? यह सब्जियों की कटाई का सबसे स्वीकृत और उपयुक्त तरीका है। अच्छी तरह से प्रशिक्षित और अनुभवी हार्वेस्टर द्वारा चयनात्मक कटाई परिपक्वता के सही चरण में कटाई सुनिश्चित करती है। टमाटर, बैंगन और मिर्च को पौधे से अलग करने के लिए हाथ को कोमल गति से साथ उठा, उठाया जाता है, जाना चाहिए। तो मैनुअल, मैनुअल कटाई तो भैया आप बिल्कुल हाथ से, चाकू से, कतरन से आप क्या कर सकते हो, सब्जियों को काटते हो। और यांत्रिक विधि की बात करते हैं दूसरी, यांत्रिक विधि। यांत्रिक विधि में क्या करते हैं, यांत्रिक विधि से परिपक्व परिणाम स्वरूप प्रबंधन और श्रम लागत के उल्लेखनीय कमी आती है और बचत 30 से 45 प्रतिशत तक बढ़ जा, बढ़ सकती है, ठीक है। यांत्रिक विधि में कटाई के उद्देश्य के लिए बनाई गई मशीनरी और विशेष उपकरण का उपयोग शामिल होता है, ठीक है। उपकरणों से हम क्या करते हैं, कटिंग करते हैं, कटाई करते हैं, उसे हम यांत्रिक कटाई कहते हैं भाई। उसके बाद में सोलेनेसी परिवार की फसलों की कटाई। सोलेनेसी परिवार की सब्जियों को हाथ से आलू को छोड़कर पकड़कर कुशलतापूर्वक काटा जा सकता है। तो क्या होता है, जितनी भी सोलेनेसी परिवार की जो फसल होती है ना, उनको हम क्या करते हैं, हाथ से तोड़ते हैं, ठीक है। यही चीज़ें थी यहाँ पे। कटाई करने वाले कंटेनर, कटाई करने वाले कंटेनर का उपयोग करके हम क्या करते हैं, कटाई करते हैं। कटाई करने वाले कंटेनर को खेत में सब्जियों की कटाई के लिए श्रमिक द्वारा संभालना आसान होना चाहिए। कंटेनरों में विभिन्न प्रकार की सामग्री जैसे कागज़, पॉलीथीन फिल्म कटाई करने वाला कंटेनर बनाने के लिए अपेक्षाकृत सस्ते हैं, लेकिन उपज को संभालने और परि-, परिवहन से क्षति को कम सुरक्षा देते हैं। जिन फलों में कठोर खाल होती है जैसे बैगन और मिर्च की कटाई की जाती है और कटाई बैग में एकत्र की जाती है, ठीक है। बैग की सामग्री को बैग को छेड़ छोड़ छोड़े बिना सॉरी छेड़े बिना एक क्षेत्र कंटेनर में नीचे के माध्यम से खाली किया जाता है, ठीक है। तो आप क्या करो, कंटेनर का आप क्या कटाई करने में उपयोग करोगे कंटेनर का, ये याद रखना है आपको। ये चीज़ों को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना, बहुत सारी वेस्टेज चीज़ें नहीं पढ़ाऊँगा मैं, ठीक है। अब देख पा रहे हो यहाँ पे टमाटर तोड़े हुए टमाटर दिख रहे होंगे अलग-अलग प्रकार से। देखो हरी अवस्था है टमाटर की, एक लाल अवस्था है, गुलाबी अवस्था, हर प्रकार की अवस्था है यहाँ पे, है ना। फिर इसके बाद में आप छांट सकते हो, ये चार डल्ले आप दिख रहे हैं आपको, क्रेट दिख रहे हैं चार, तो अलग चार ट्रे क्रेट में आप अलग-अलग रख सकते हो उनको। देखो हरी अवस्था को अलग रख दोगे, लाल अवस्था को, गुलाबी अवस्था को, है ना। ये चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। सोलेनेसी सब परिवार की जो सब्जियां होती कटाई के दौरान आपको क्या क्या सावधानियां रखना है। आप खेत में जब कटाई कर रहे हो बच्चों तो आपको क्या क्या सावधानियां रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में बिल्कुल देखने मिल सकता है आपको। भाई सोलेनेसी परिवार की जो फसल है उसमें कटाई कर रहे हो तो आपको क्या सावधानी, तो भाई कटाई और हैंडलिंग के दौरान दोषपूर्ण संचालन के कारण चोट को रोकने के लिए सभी सोलेनेसी परिवार की सब्जियों की देखभाल की जानी चाहिए। कृषकों के हाथ संपर्क के सबसे महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो हमेशा उत्पाद को छूते हैं। कटाई के दौरान लगी चोटों को कई प्रथाओं द्वारा कम किया जा सकता है, ठीक है। फील्ड कंटेनरों में किसी भी उभरे हुए कील या स्टेपल और खुरदुरे किनारे नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज़ देखते हैं, कटाई के दौरान श्रमिक को कॉटन के दस्ताने आपको पहनाने हैं, ठीक है। काय के दस्ताने पहनाओ, दस्ताने पहना करके आपको क्या करना है, कटिंग करना है फसलों की। फिर उसके बाद में तीसरी चीज़ देखते हैं, एक कंटेनर से दूसरे का दूसरे में उत्पादों को स्थानांतरित करते समय सही निर्देशों का उपयोग करना है। जहाँ भी संभव हो सभी प्रभावी क्षेत्रों पर पैडिंग का उपयोग करना है आपको, ठीक है। पैडिंग का क्या करना है, आपको उपयोग करना है। फिर पांचवा पॉइंट देख रहे हो, स्वच्छ उपकरण और कंटेनर का उपयोग करना है। कैसे स्वच्छ उपकरण और कंटेनर का क्या करना है, आपको उपयोग करना है। कंटेनरों से रेत और सभी प्रकार के मलबे को हटा दें, ठीक है। ओवरफिल्ड कंटेनर से बचाव, मतलब कि आपको क्या करना है, जब भी आप कटिंग कर रहे हैं, कटाई कर रहे हैं या हार्वेस्ट कर रहे हो सोलेनेसी परिवार की सब्जियों की, तो आपको इन प्रकार की सावधानियों को, विशेष सावधानियों को ध्यान में रखते हुए कटाई करना है। बच्चों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मेरा आज का ये चैप्टर समाप्त हो, होता है, ठीक है। इसके आपको सही विकल्प और सही जोड़ी पीछे से देखकर करना है और क्वेश्चन इसमें कोई विशेष नहीं है, जितना भी मैंने पढ़ाया है उसमें से ही ये क्वेश्चन बने हुए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चनों को आप कर लोगे पीछे से देख करके, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।